Hi everyone, this is your friend Rakesh Kumar and you are watching Bright Avishkar, जहां पे आपको हर दिन एक नया टॉपिक सीखने को मिलता है, कुछ नया लेसन सीखने को मिलता है। दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है brightaavishkar के अंदर। दोस्तों आज की छोटी सी वीडियो के अंदर हम बहुत सारे कंसेप्ट को जानने वाले हैं। आज सबसे पहले हम Present Perfect Continuous Tense को तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, लेकिन इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूज करने वाली जो बात होती है, जो कंफ्यूज करने वाला जो कंसेप्ट होता है वो होता है सिंस और फॉर का कंसेप्ट होता है। उसके बाद हम Ever since का यूज कैसे करते हैं, और लास्ट पे आप सभी के लिए एक अटपटा, एक बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है। I hope कि आप पूरी वीडियो को वॉच करेंगे और उसके बाद आप उस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर देंगे। I will be waiting for your response. मैं आपके रिस्पॉन्स का इंतज़ार करूंगा। सो डियर फ्रेंड्स, हम हमेशा क्या करते हैं, डिस्ट्रैक्शंस के ऊपर ब्लेम लगाते हैं कि मैं यहाँ से डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ, ये बंदा मुझे यहाँ से डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, लेकिन कभी भी हम अपने फोकस पॉइंट को नहीं बढ़ाते, हम कभी भी अपने डेडिकेशन को नहीं बढ़ाते। इसीलिए don't blame the distractions, improve your focus. आप अपने फोकस को इंप्रूव करें। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please subscribe the channel and press the bell icon so that you can get notification of new video. आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं brightaavishkar के नाम से। So without delay let's get started. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Present Perfect Continuous Tense के बारे में पढ़ने वाले हैं। I hope कि आप सभी को Present Perfect Continuous Tense एक सही तरीके से आता होगा, लेकिन आज मैं आपको एक प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ साथ, grammar के हिसाब के साथ साथ, एक रिटन के हिसाब के साथ साथ, एक स्पोकन के हिसाब से भी अच्छे तरीके से आपका कंसेप्ट क्लियर करने वाला हूं। सबसे पहले आप एक बात ये याद रखें, जो मेन वर्ब हम यूज करते हैं, जिसको हम एक्शन भी कहते हैं, एक्शन क्या होता है? वर्ब होता है, और वर्ब ही क्या होता है? एक्शन होता है। यानी जो मेन वर्ब हम उस सेंटेंस के अंदर, यानी Present Perfect Continuous Tense के अंदर यूज करते हैं, वो तब यूज करते हैं और उसके बाद जब ऐसी सेंस हमें मिलती है, रहा है, रही है, रहा हूं, यानी ऐसी सेंस जब मिलती है तो समझ लें कि वो कौन सा Tense है, Present Perfect Continuous Tense। एक इस और दूसरे तरीके से समझते हैं कि कोई काम पास्ट में शुरू हुआ है, कोई काम पास्ट में शुरू हुआ है, वो लगातार चल रहा था, अभी भी लगातार चल रहा है, और आप सभी को पता है कि वो काम एक परफेक्शन के साथ प्रॉपर चल रहा है, परफेक्ट चल रहा है और लगातार चल रहा है। इसी को हम कहते हैं Present Perfect Continuous Tense। Past में चल रहा था, लगातार चल रहा था, अभी भी चल रहा है प्रेजेंट में भी, और एक परफेक्शन के साथ एक परफेक्ट वे में चल रहा है और लगातार चल रहा है, कंटिन्यूस चल रहा है। उसको बताने के लिए हम Present Perfect Continuous Tense का यूज करते हैं।
अब यहाँ पे इसके साथ हमेशा टाइम के बारे में ही बात की जाती है। Present Perfect Continuous Tense जो होता है ज्यादातर इसके साथ टाइम की बात की जाती है, कितने समय से। यहाँ पे समय के साथ से का प्रयोग होता है। यहाँ पे जो आप से देख रहे हैं, यो जो सिंस और फॉर का जो प्रयोग हो रहा है इसके अंदर, वो यहाँ पे से की सेंस निकाल रही है। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, राकेश तीन घंटे से पढ़ रहा है। राकेश तीन घंटे से पढ़ रहा है। यहां पे जो से है, या तो सिंस लगेगा या तो फॉर लगेगा। ये कंसेप्ट मैं आपका सही तरीके से क्लियर करूंगा। जैसे दूसरी एग्जांपल देखते हैं, गीता सुबह से लिख रही है। जो गीता मैम है वो सुबह से क्या कर रहे हैं, लिख रही हैं। यहाँ पे जो से है ये टाइम को बता रहा है, यहाँ पे जो से है ये समय को बता रहा है। और अब आने वाली स्लाइड्स के अंदर इस वीडियो में हम बिल्कुल पूरे तरीके से इस कंसेप्ट को क्लियर करने वाले हैं कि कहाँ पे हम सिंस का यूज करते और कहाँ पे फॉर का यूज करते। एक शानदार ट्रिक के साथ मैं आप सभी का ये जो डाउट है, जो मिसगिविंग है आपको, इस सभी को क्लियर करने वाला हूं। सो आगे चलते हैं। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि किस तरीके से हम सिंस का यूज करते हैं और किस तरीके से हम फॉर का यूज करते हैं। देखो, सिंस पॉइंट ऑफ टाइम को बताने के लिए हम हमेशा यूज करते हैं। आप यहां पे इनका डिफरेंस भी जान सकते हैं। What is the difference between since and for. हमेशा पॉइंट ऑफ टाइम को बताने के लिए हम किसका यूज करते हैं, सिंस का यूज करते हैं। सपोज करो कि मैं आपको पिछले तीन घंटे से कॉल कर रहा हूं, मैं कहूंगा I have been calling you, I have been calling you for last three hours. Three hours भी कह सकते हो, थ्री आवर्स, दोनों की प्रोनाउंसिएशन सही होती है। अगर आपके पास तीन घंटे से, ये क्या बन जाता है, ये एक अवधि बन जाती है, एक पीरियड बन जाता है। लेकिन अगर आपको ऐसा कहना होता कि मैं एक बजे से आपको कॉल कर रहा हूं, तो आप क्या कहते, I have been calling you since one o'clock. क्या कहते, I have been calling you since one o'clock. यानी जहां पे आपको प्रॉपर पॉइंट का पता हो, एक बजा ये एक पॉइंट ऑफ टाइम है, यहां पे कोई आपका पीरियड नहीं है, कोई ड्यूरेशन नहीं है, एक आपको पूरा पॉइंट पता है कि एक बजे से, एक बजे से लेके तीन बजे तक वो मुझे कॉल करे थे, इसका मतलब एक बजे से कॉल करें। तो यहाँ पे एक जो है वो पॉइंट है, एक ऐसा पॉइंट है जहां पे आपको पता है कितने बजे से, एक स्पेसिफिक पॉइंट है। और जब भी आप पॉइंट ऑफ टाइम आपको पता हो कि कितने बजे से, मॉर्निंग एक पॉइंट ऑफ टाइम होता है, इवनिंग एक पॉइंट ऑफ टाइम होता है, दस बजे, एक बजे, पाँच बजे, ये क्या है, पॉइंट ऑफ टाइम है। और जब जब आप पॉइंट ऑफ टाइम की बात करते हैं, इसका मतलब वो आपके पास एक निश्चित समय होता है, आपको वो एक्यूरेट पता होता है कि कौन से समय के अंदर कौन से टाइम पे वो मुझे कॉल कर रहे हैं या कब से वो मुझे कॉल कर रहे हैं।
उसके बाद दूसरा होता है फॉर, जो होता है ड्यूरेशन को बताता है, एक अवधि को बताता है, एक पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम यूज करते हैं। देखो पीरियड ऑफ टाइम या ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए हम फॉर का यूज करते हैं। जैसे मैंने आपको कहा I have been calling you for three hours, मैं पिछले तीन घंटे से आपको कॉल कर रहा हूं। तो यहां पे जो तीन घंटे वो एक ड्यूरेशन बन जाती है, एक अवधि बन जाती है, एक पीरियड बन जाता है। जिस तरीके से हमारी क्लास का एक घंटा टाइम होता है वो एक ड्यूरेशन होती है, एक घंटे की क्लास एक ड्यूरेशन है। और जब जब आपको एक ड्यूरेशन आए, चाहे वो पाँच महीने आए, दस महीने आए, कोई कोर्स करें तो आपकी कोर्स की जो ड्यूरेशन होती है दो महीने की होती है, तीन महीने की होती है, तो वो आपके एक पीरियड बन गया, एक टाइम बन गया। तो वहाँ पे आप जैसे आप क्या करेंगे, दो महीने का अवधि बन गई, एक ड्यूरेशन बन गया। और जब जब आप ड्यूरेशन के बारे में बात करें, ड्यूरेशन वाले टाइम के बारे में आप बता रहे हैं, तब आप किसका यूज करेंगे, फॉर का यूज करेंगे। यहां पे एक सिंपल सा माइंड के अंदर आप बता दें कि यहां पे एक अनिश्चित समय होता है, आपको यह पता नहीं है, पॉइंट प्रॉपर पता नहीं है, आपको यह पता नहीं कब शुरू हुआ, लेकिन आप बोलोगे मैं पिछले दो घंटे से, मैं पिछले तीन दिन से पढ़ रहा हूं। आपको एक स्पेसिफिक टाइम नहीं पता है। जब आपको अनिश्चित समय पता हो तब आप फॉर का यूज करते हैं। I hope कि आपको सिंस और फॉर का यूज सही से समझ में आ गया। चलो एक अच्छे तरीके से, शानदार तरीके से सिंस और फॉर का एक एग्जाम्पल के हिसाब से सीखते हैं। अब सबसे पहले देखते हैं हम सिंस का, कि सिंस पॉइंट ऑफ टाइम को बताने के लिए हम यूज करते हैं। जैसे दो बजे से, सिंस टू ए एम, सुबह के दो बजे से, रात के दो बजे से, तो आप बोलोगे सिंस टू ए एम। उसके बाद दस बजे से सिंस टेन ए एम। आप बोलोगे मैं आपको सात बजे से, शाम के सात बजे से कॉल कर रहा हूं। आप बोलोगे I have been calling you since seven P M. Since nineteen forty seven, हम बोलते हैं ना we have got independence since nineteen forty seven, हमें उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में आज़ादी मिली। सिंस 1970, सिंस 2000, तो यहाँ पे ये एक पॉइंट ऑफ टाइम है, आपको पूरा पता है 2000 से। सिंस 2019, हम सभी को पता है हम कोरोना वायरस से सफ़र कर रहे हैं, कब से, 2019 से। तो यहाँ पे से, यहाँ पे टाइम को बता रहा, तो आप कहेंगे सिंस 2019। हम मार्च से लॉकडाउन के अंदर हैं, आप बोलोगे we have been in lockdown since March. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सिंस हमेशा पॉइंट ऑफ टाइम को ही बता रहा। जैसे आप बताना कि मंडे से, तो आप बोलोगे सिंस मंडे, ट्यूसडे से सिंस ट्यूसडे, संडे से सिंस संडे। आप बोलोगे सुबह से अभी तक मैं पढ़ाई कर रहा हूं, I have been studying since morning. अगर दोपहर से तो सिंस आफ्टरनून, शाम से सिंस इवनिंग। अच्छा बीते हुए कल, पिछले कल से सिंस यस्टरडे। आप बोलोगे परसों से सिंस डे बिफोर यस्टरडे। अच्छा जन्म से, जब से मैं पैदा हुआ, या जन्म से सिंस माय बर्थ या सिंस बर्थ। मेरे बचपन से सिंस माय चाइल्डहुड, उस दिन से सिंस दैट डे।
जब से मेरे पापा, जब मेरे पापा पैदा हुए तब से हम बोलते हैं since my father was born. तो इस तरीके से आप सिंस पॉइंट ऑफ टाइम के हिसाब से यूज कर सकते हैं। एंड आई होप कि आपको सिंस का यूज सही तरीके से अपने माइंड में अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर लिया होगा, अच्छे तरीके से आप इसको समझ गए होंगे कि किस तरीके से हम सिंस का यूज सही तरीके से करते हैं। अब देखते हैं हम फॉर का यूज किस तरीके से करते हैं। जैसे मैंने आप सभी को बताया कि फॉर का यूज हमेशा ड्यूरेशन को बताता है, पीरियड ऑफ टाइम को बताता है। जैसे दो सेकंड्स का एक ड्यूरेशन है, मैं पिछले दो सेकंड से आपको कॉल कर रहा हूं, I have been calling you for two seconds, दो मिनट से फॉर टू मिनट्स। तो यहां पे आपके पास एक ड्यूरेशन है, एक पॉइंट ऑफ टाइम नहीं है, एक आपके पास पीरियड ऑफ टाइम है, एक अवधि है। तो जब जब आप अवधि के बारे में बताते हैं तब आप तब आप फॉर का यूज करते हैं। पिछले दो घंटे से फॉर टू आवर्स, पिछले दो दिन से फॉर टू डेज, पिछले दो हफ्ते से फॉर टू वीक्स, पिछले दो महीने से फॉर टू मंथ्स, पिछले दो साल से फॉर टू ईयर्स, पिछले दो सदियों से फॉर टू सेंचुरीज। आप बोलोगे sir for a long time, मैं काफ़ी समय से, मैं बड़े लंबे समय से, काफ़ी देर से, फॉर ए वाइल, कुछ देर में, हम बोलते हैं ना I will come for a while, कुछ देर में मैं वापस आ जाऊंगा। फॉर मैनी डेज, बहुत दिनों से, बहुत घंटों से, बहुत महीनों से, फॉर मैनी ईयर्स, बहुत सालों से या कई सालों से। तो इस तरीके से आप फॉर का यूज हमेशा ड्यूरेशन बताने के लिए करते हैं। जैसे मैं पिछले एक महीने से English सीख रहा हूं, I have been learning English for one month. क्या यूज करेंगे? फॉर वन मंथ, मैं एक महीने से English सीख रहा हूं। तो आई होप कि आपको सिंस और फॉर का जो डिफरेंस है सही तरीके से समझ में आ गया होगा। अब हम सही तरीके से इसके रूल के हिसाब से देखते हैं। देखो Present Perfect Continuous Tense का अगर आप grammar के हिसाब से रूल देखें तो grammar ये कहती है कि सब्जेक्ट के बाद हम हैज बीन का, have been का यूज करते हैं, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी फॉर्म का यूज करते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्ट, उसके बाद सिंस और फॉर जिसका यूज आपने पहले अभी सीखा, और उसके बाद हम टाइम का यूज करते हैं। अब यहां पे आप बोलेंगे सर हैज बीन और have been का यूज किस तरीके से करते हैं। देखो अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट आप has been, according to subject आप have been का यूज करते हैं। लेकिन एक बार हम इसको सही तरीके से समझते हैं। जैसे आपको देखो इस Tense को सही तरीके से याद रखने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए आपको कंटिन्यूस Tense आना चाहिए, Present Continuous Tense। जैसे आप बोलोगे सूरज रट्टा मार रहा है, रट्टा मारने की English होती है क्रैम, या इसको आप कह सकते हैं mug up, M U double G, mug up. इसका मतलब होता है रट्टा मारना। आप बोलोगे सूरज रट्टा मार रहा है, आप कहेंगे suraj इज क्रैमिंग। क्या कहेंगे? Suraj इज क्रैमिंग। लेकिन अगर आपको ऐसा कहना हो कि सूरज सुबह से रट्टा मार रहा है, यहां पे सुबह से, यहां पे टाइम सुबह है, से का मतलब यहां पे आप क्या यूज करेंगे, आपको पता है कि ये स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम है या पीरियड ऑफ टाइम है या ड्यूरेशन है, तो आपको पता है सिंस मॉर्निंग एक क्या है, पॉइंट ऑफ टाइम है।
आप बोलोगे Suraj has been cramming since morning, यानी सूरज सुबह से रट्टा मार रहा है। आपने यहां पे देखा कि किस तरीके से हमने सिंस मॉर्निंग का यूज किया। चलो एक सही तरीके से हैज बीन और have been के कंसेप्ट को समझते हैं। देखो, जब भी आप बात करें फर्स्ट पर्सन की, सेकंड पर्सन you की या वी की या दे की या किसी भी प्लूरल सब्जेक्ट की बात करें या नाउन की बात करें, तो इसके साथ हमेशा आप have been का यूज करेंगे। हमेशा प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, नाउन के साथ have been का यूज करेंगे। I have been, you have been, we have been, they have been, the people have been, the students have been, the girls have been, इस तरीके से आप इसका यूज करेंगे। लेकिन जब जब आप बात करें ही की, किसी सिंगुलर नाउन की बात करें, किसी थर्ड पर्सन सिंगुलर की बात करें, ही की बात करें, he has been, she has been, it has been, my brother has been या सूरज हैज बीन, आपने पिछले एग्जाम्पल में देखा। उसके बाद किसी भी सिंगुलर नाउन के साथ आप हैज बीन का यूज कर सकते हैं। आई के साथ, वी के साथ, यू के साथ, दे के साथ या किसी प्लूरल नाउन के साथ आप have been का यूज करें। लेकिन जब जब बात आई सिंगुलर नाउन की, थर्ड पर्सन सिंगुलर की, ही की, शी की, इट की या किसी के इंसान के नाम की, किसी चीज के नाम की बात आए, तब आप हैज बीन का यूज करते हैं। I hope कि आपको have been कहां पे यूज करना है, हैज बीन कहां पे यूज करना, सही तरीके से आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब एक सही तरीके से कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं ताकि हमारा जो कंसेप्ट है सही तरीके से क्लियर हो जाए। आप बोलोगे सर मैं पिछले पांच साल से पढ़ा रहा हूं, पांच साल एक ड्यूरेशन है, एक पीरियड है। आप कहेंगे I have been teaching for last five years, मैं पिछले पांच साल से पढ़ा रहा हूं। आप बोलोगे I have been teaching for last five years. उसके बाद आप बोलोगे सर वो है लड़का जो है वो पिछले क्या दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार पंद्रह से जॉब ढूंढ रहा है, नौकरी तलाश कर रहा है। आप कहेंगे he has been searching for job since two thousand fifteen, आप इस तरीके से कहेंगे। उसके बाद आप कहेंगे sir they have been working in company for twenty years, वो लोग जो हैं, वे लोग जो हैं वो पिछले बीस साल से कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं। तो बीस साल एक अवधि है, एक ड्यूरेशन है, बीस साल का एक पीरियड है। आप इस तरीके से इसका यूज कर सकते हैं। आप बोलोगे सर हम English पिछले दो महीने से सीख रहे हैं, we have been learning English language for last two months, हम पिछले दो महीनों से English को सीख रहे हैं। तो आप कहेंगे we have been learning English language for last two months. उसके बाद आप कहेंगे वो लड़की सुबह से पढ़ रही है, she has been reading since morning. आप बोलोगे सर आप दो हज़ार अठारह से एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप कहेंगे you have been preparing for exam since two thousand eighteen.
आप कहेंगे सर मैं दोपहर से क्रिकेट खेल रहा हूं, दोपहर से एक स्पेसिफिक टाइम है, आप कहेंगे I have been playing cricket since afternoon. आप बोलोगे सर मैं पिछले दो घंटे से गपशप मार रहा हूं, गप्पे गप्पे मार रहा हूं। आप कहेंगे I have been gossiping for two hours या टू आवर्स। आप यहां पे आवर्स भी यूज कर सकते हैं, आवर्स भी यूज कर सकते हैं, दोनों सही होते हैं। आप बोलोगे मेरी मम्मी इस दवाई को पिछले पांच साल से ले रही है, तो यहां पे पांच साल एक ड्यूरेशन आ जाती है, एक अवधि आ जाती है। तो आप कहेंगे my mother has been taking this medicine for last five years. मेरी मम्मी पिछले पांच साल से इस मेडिसिन को ले रही है, दवाई को ले रही है। तो आप इस तरीके से have been, has been के बाद हमेशा वर्ब की आईएनजी फॉर्म ही यूज करें, क्योंकि ये कंटिन्यूस वाले काम को बताता है। उसके बाद टाइम के लिए आप सिंस और फॉर का यूज कर सकते हैं। अब एक सही तरीके से देखते हैं कि किस तरीके से हम इसका इंटरोगेटिव बना सकते हैं। अगर क्वेश्चन करना हो, क्या आप सुबह से पढ़ा रहे हो क्या, has have you been teaching since morning. आप हैज सबसे पहले लिखें, हैव सबसे पहले लिखें, उसके बाद अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट आप इसका यूज करें, उसके बाद उसके बाद बीन लिखें। और मैंने आपको पहले ही बताया इसके अंदर हमेशा वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगती है, एक्शन की आईएनजी फॉर्म लगती है। उसके बाद जो बात करें ऑब्जेक्ट की, जिसकी बात करें वो यूज करें, सिंस और फॉर का यूज करें, और उसके बाद आप साइन ऑफ इंटरोगेशन लगा सकते हैं। आप बोलोगे क्या वो लड़का सुबह से पढ़ा रहा है क्या, has he been teaching since morning. मैं बोलूंगा yes he has been teaching since morning. आप बोलोगे सर क्या वो लोग पिछले दो दिन से खेती में, में खेती बाड़ी कर रहे हैं क्या, या फील्ड में काम कर रहे हैं क्या। आप बोलोगे have they been working in the field for two days. क्या वो पिछले दो दिन से, क्या वो पिछले दो दिन से फील्ड के अंदर काम कर रहे हैं। मैं बोलूंगा yes they have been working in the field for two days. आप बोलोगे सर क्या वो लड़की सुबह से खाना बना रही है क्या, has she been preparing food since morning. तो इस तरीके से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। मैं बोलूंगा yes she has been preparing food since morning, या दूसरा बंदा आपको कहेगा yes she has been preparing food since morning. आप बोलोगे सर क्या यहां पे आप पिछले दस साल से काम कर रहे हो क्या, have you been working here for last ten years. मैं बोलूंगा यस we have been या I have been working here for last ten years. No I have not been working here for last ten years. तो यहां पे आप हैव के साथ हैज के साथ नॉट लगाने से एक नकारात्मक वाक्य भी बना सकते हैं। आप लोग have you been gossiping since afternoon, क्या आप दोपहर से गपशप कर रहे हैं क्या, गपशप मार रहे हैं क्या। मैं बोलूं no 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 I haven't been gossiping since afternoon. आप बोलोगे has your brother been working for two hours, क्या आपका भाई पिछले दो घंटे से काम कर रहा है क्या। मैं बोलूंगा yes my brother has been working for two hours. नहीं, my brother has not been working for two hours, मेरा भाई पिछले दो घंटे से काम नहीं कर रहा है। तो आप हैज के साथ नॉट लगने से आप यहां पे इंटरोगेटिव बना सकते हैं, नहीं तो इंटरोगेटिव नहीं नेगेटिव सेंटेंस बना सकते हैं, और इंटरोगेटिव नेगेटिव भी बना सकते हैं। आप कहेंगे hasn't your brother been working for two hours, has के साथ नॉट लगा दें, हैव के साथ नॉट लगा दें, तो यहां पे इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस भी आप सही तरीके से बना सकते हैं।
अब सही तरीके से इसको एक और थोड़ा सा तड़का लगाते हैं। देखो कभी हमें कहना पड़ता कब से, कितने समय से, आप कितने समय से पढ़ा रहे हो। आप मुझे पूछोगे राकेश सर आप कितने समय से पढ़ा रहे हो, तो जब आपको ऐसा बोलना है कब से या कितने समय से, तो तब आप हैज़ और हैव से पहले How Long का यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे? How Long का यूज़ करेंगे। आप मुझे पूछेंगे सर आप कितने समय से पढ़ा रहे हो, आप बोलोगे how long have you been teaching. तो यहाँ पे सिंस और फॉर का यूज ना करें, आप खाली जर्नल में ऐसे पूछ रहे हैं कि सर आप कितने समय से पढ़ा रहे हो, how long have you been teaching. मैं बोलूंगा I have been teaching for last eight years, मैं पिछले आठ सालों से पढ़ा रहा हूं। I have been teaching here या I have been teaching for last eight years. उसके बाद आप बोलोगे सर वो लड़की कब से लिख रही है, कितने समय से लिख रही है, आप बोलोगे how long has she been writing. मैं बोलूंगा she has been writing since yesterday, वो बीते हुए कल से लिख रही है, यानी परसों से लिख रही है, कल से लिख रही है। इस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हैं। परसों के लिए द डे बिफोर यस्टरडे का यूज कर सकते हैं। आप बोलोगे सर हम सभी कोरोना वायरस से कब से सफर कर रहे हैं, how long have we been, क्या बोलोगे, how long have we been suffering from corona virus. आप सभी को पता है कि हम सभी दो हज़ार उन्नीस के नवंबर महीने से क्या कर रहे हैं, कोरोना वायरस से सफर कर रहे हैं, इसकी प्रॉब्लम से फेस कर रहे हैं। आप क्या बोलोगे, we have been suffering from corona virus since two thousand nineteen. आप सभी ने देखा कि How Long का यूज करके कब से ये काम कर रहे हैं उसके बारे में हम पूछ सकते हैं। आप ये भी पूछ सकते हो, hey sir how long have you been teaching, how long have you been working here, आप कितने समय से यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो अगर मैं बोलूंगा I have been working since morning, मैं यहाँ पे सुबह से काम कर रहा हूँ, I have been working since morning. तो इस तरीके से आप फॉर और सिंस का यूज इस वाले सेंटेंस के आंसर में जरूर करें, ताकि आपको सही तरीके से एक इंप्लीमेंटेशन के तौर पे आपको सेंटेंस बोल पाए और सेंटेंस आपका सही तरीके से किसी दूसरे को भी समझ आ जाए। अब यहां पे हम ये देखते हैं कि How Long has have के बाद हम सब्जेक्ट का यूज करते हैं, उसके बाद बीन का यूज करते हैं, वर्ब के साथ आईएनजी फॉर्म का यूज करते हैं और ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं। आपने पीछे एग्जांपल्स में सही तरीके से देखा, लेकिन अब यहां पे मैं आपको एक और नई चीज बताने वाला हूं, Ever since का यूज। किस सेंटेंस के अंदर Ever since का यूज करके किस तरीके से हम अपनी डेली कन्वर्सेशन के अंदर एक नया हथियार ले सकते हैं। देखो Ever since का मतलब होता है कब से या जब से या जैसे ही, हम कहते हैं ना जैसे ही मैंने ट्वेल्थ क्लास पास की, I have been studying in college, मैं तब से कॉलेज में पढ़ रहा हूं। यानी जब से, जब से या तभी से, जब भी आपको तभी से या जब से वाली सेंस देनी हो तब आप Ever since का यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल आपको मैं देता हूं, आप बोलेंगे sir how long have you been preparing for government exam, आप कब से गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। मैं बोलूंगा जैसे ही मैंने या जब से मैंने या जैसे ही मैंने अपनी ग्रेजुएशन पूरी की है, अपनी स्नातक पूरी की है, तब से मैं गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहा हूं। आप बोलोगे Ever since I completed. लेकिन यहां पे एक बात याद रखें, Ever since के बाद आप सब्जेक्ट के मुताबिक आप हमेशा उसके बाद आप वर्ब की सेकंड फॉर्म यानी पास्ट वाली फॉर्म ही यूज करें, कोई भी दूसरी फॉर्म यूज ना करें। आप बोलेंगे ever since I completed, complete की सेकंड फॉर्म होती है कंप्लीटेड। आप बोलोगे जैसे ही मैंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की, ever since I completed my graduation I have been preparing for government exam. तब से मैं गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहा हूं या तब से मैं एग्जाम की तैयारी में लगा हूं। इस तरीके से आप इस सेंटेंस को Ever since का यूज करके बता सकते हैं। एक और एग्जांपल देखते हैं, how long has she been watching movie. वो लड़की कब से मूवी देख रही है? आप बोलोगे जैसे ही वो घर पे आई है या जब से वो घर पे आई है तब से वो क्या कर रही है, मूवी देख रही है। आप बोलोगे ever since she came at home she has been watching movie. जब से वो घर पे आई है तभी से वो क्या कर रही है, मूवी देख रही है, पिक्चर देख रही है। आप यहाँ पे ever since she came at home, यहाँ पे कम की सेकंड फॉर्म कैम का यूज करें। She has been watching movie, वो तभी से मूवी देख रही है। आई होप डियर फ्रेंड्स कि आपको सही तरीके से पूरा Present Perfect Continuous Tense की सही तरीके से समझ में आई। उसके बाद How Long के बाद Present Perfect Tense का यूज किस तरीके से किया जाता है, सिंस और फॉर के अंदर क्या डिफरेंस है, और Ever since को किस तरीके से हम सेंटेंस के अंदर यूज करते हैं, सही तरीके से ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। अब मैंने आपको शुरू में वीडियो के कहा था कि आपके लिए आज एक क्वेश्चन है और आज का आपका ये क्वेश्चन है, how long have you been watching my videos. आप कितने समय से, कब से मेरी वीडियोस को वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं। Please put your response, put your answer in comment box. Comment box के अंदर आप अपना आंसर को टाइप करें so that I can come to know, ताकि मुझे भी पता लग सके how long have you been watching my videos, कि आप कितने अरसे से, कितने समय से मेरी वीडियोस को देख रहे हैं। एक बार फिर से थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please subscribe the channel and press the bell icon so that you can get notification of new video. Thank you very much. Jai Hind.